इस पहर, आज मैं आप लोग को बताने वाला में एक नए रिशार्च में आया हूं आपको बताने वाला हूं कि यह जो हमारा हरसंगार का पोधा है इस पह अभी तक हमने से जर्म्नेसिं किया है लेकिन आज मैं पहली बार इस रिशर्च करने जा रहा हूं कि क्या ये हमारा air leveliving से भी चलता है कि नहीं चलता है तो आएए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं करके कि air levelitting मैं आपने हरसंगार के plant पे कैसे करेंगे आयए दिखेः करने के लिए आपके पास ये लिगाने के लिए हमारी दिखाते है करके सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों यह हमारा जो क्या नाम है देखिए यह हमारा नोड रहता है और इसके बीच में इंटर नोड रहता है यहां तक यह हमारा नोड है ठीक और यह हमारा यह दोनों बीच का इंटर नोड है ठीक है दोनों नोड के बीच में जो होता है इंटर नोड होता है इसी के हमें ग्राफ्टिंग करना रहता है ठीक इसकी जो ग्राफ्ट आब नेनकालते हैं ने कुल देखिए यह दू अब हम शूप pierws ही में लगाएंगे ऑर वार मात्रा में लगाएंगें ऍब क्या होता है कि हमारा उन्ट आन पाए दिए जो रूटेक्स हार्मोज लगाएंगे यह अनामिका उंगली से पुरा राउंड करने में आसान होता हमको रूटेक्स हार्मोज लगाते समय एक बात का ध्यान जरूर दें कि जो हमारा अंदर का भाग है जो जायलम के अंदर जायलम अंदर दिख रहा है इस पे हमारा जो है रूटेक्स हार्मोज न करने पाए अगर इस पे लग जायेगए तो बिल्कुल सुक जाएगा अब यह हमारा लग चुका है इस पे रूटेक्स हार्मोज अब पर क्या करेंगे how पर बाद हैंगे हैं दोस्तों तो मैं इस पर ग्राफ्टिंग करेंगे ग्राफ्टिंग में देखें क्या-क्या मैंने पहले बताया कि सिकेटियर और बडिंग नाइफ शुत्री मास गास रूट एक्स और पॉलिथीन पॉलिथीन की जो साइज है शिक्स गुड़े शिक्स इंची की होनी चाहिए और इसमें जो मास गास लगेगा करीब एक में 30-40 ग्राम का मास गास लगता है इसको इंग्लिश में इस पैग्मम बल्चे करेंगे में सब्सक्राइब और और ने के बाद इसको इस तरीके चरहें करेंगे में करेंगे और पकडने के बाद इसको दोनों तरफ दोड़ा थोड़ा सा पॉलतीन को do करेंगे कारण है ताकि हमारी पॉलतीन और मास घास अच्छे से ताइट हो जाए इसके अंदर अगर एयर चली गी तो उपार ये जो और अब यह कर रहे हैं हम कर रहे हैं यह हमारा चलेगा नहीं और साइट साइट से से प्रेस करके दबा करके उसके बाद हम इसको इसी तरीके से पॉलिफीन से इसको अच्छे से बालेंगे लेश्म मिभण ग्लाज़ कि तो यह जो नाधी है कर दो बंदर गया है दूसरे इस टयब करेंगे परोग नहीं कला डियए हैं ठाम अचली का चिस कि अचली । को चुछ कि पती आप हैं यह जापना हैं यह जड़ाग पुछ दोगत शोगत, यह जापना अचली यह जब माझना हैं को अचली की लगता हैं खोगा हैं कि यह आप देख सकते हैं यह बंद करके बिल्कुल तयार हो गया हमारा और अब इसके अंदर मैं देखूंगा 45 देश के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर रूटिंग कैसे आता है धन्यवाद